सो हाय गाइस, आप सब कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक हो। तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Samsung Galaxy S twenty one F E का अप्रैल का SECURITY PATCH UPDATE के बारे में। तो यहाँ पर ये वाला SECURITY PATCH UPDATE करने के बाद मैंने Samsung Galaxy S twenty one F E को अच्छे से यूज़ किया। अच्छे से यूज़ करने के बाद क्या-क्या चेंजेस मैंने देखा है S twenty one F E में, वो उसके बारे में मैं डिटेल में बात करने वाला हूँ। इसका कैमरा क्वालिटी कैसा है, इसका HEATING ISSUE कैसा है, इसका BATTERY LIFE कैसा है, इसका चार्जिंग स्पीड इंप्रूव हुआ है या नहीं, सब मैं डिटेल में बात करने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, और अगर आपको ये वीडियो देखकर यूज़फुल लगता है तो लाइक करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं इसके BATTERY LIFE and HEATING ISSUE के बारे में। तो BATTERY LIFE देखा जाए तो मार्च के SECURITY UPDATE के बाद यहाँ पर BATTERY LIFE drastically कम हो गया था और यहाँ पर HEATING ISSUE भी बहुत ही अच्छे से देखने को मिल रहा था। लेकिन यहाँ पर अप्रैल का SECURITY PATCH UPDATE आने के बाद यहाँ पर S twenty one F E का जो BATTERY LIFE है ड्रास्टिकली इम्प्रूव हो चुका है। उसी के साथ HEATING ISSUE भी आपको उतना देखने को नहीं मिल रहा है। इससे पहले मार्च के SECURITY PATCH UPDATE में अगर मैं इंस्टाग्राम यूज़ करता हूँ या यूट्यूब में कोई वीडियोस देख रहा हूँ तो यहाँ पर फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट हो जाता था, लेकिन यहाँ पर अभी वैसा वाला कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सैमसंग ने ये वाला इशू को सॉल्व कर दिया है। तो यहाँ पर अभी Samsung Galaxy S twenty one F E use करने में थोड़ा मज़ा आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर BATTERY LIFE भी मुझे पहला मार्च SECURITY PATCH UPDATE के बाद यहाँ पर मुझे three to three and half hour screen on time मिलता था मेरे यूसेज के हिसाब से। लेकिन अभी के टाइम में मुझे four to five hours screen on time आराम से मिल जाता है Samsung Galaxy S twenty one F E में। तो अब बात करते हैं यहाँ पर कैमरा क्वालिटी में कोई भी डिफरेंस आया है या नहीं। तो यहाँ पर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं मुझे बताओ। यहाँ पर इसका जो टेलीफोटो लेंस है, टेलीफोटो लेंस में मैं अगर दस फ़ोटो लेता हूँ तो उसमें के उसमें से सात फ़ोटो में एज डिटेक्शन का प्रॉब्लम आता है इसमें, लेकिन बाकी तीन फ़ोटो आराम से अच्छे से फ़ोटो ले लेता है। लेकिन दस में से सात फ़ोटो एज डिटेक्शन का प्रॉब्लम आ रहा है। इसका जो टेलीफोटो लेंस है सैमसंग ने अपडेट दे दे के ख़राब कर दिया है। तो यहाँ पर ये वाला प्रॉब्लम भी सैमसंग को सॉल्व करना चाहिए विथ अनदर सॉफ्टवेयर अपडेट। और दूसरा जो चेंजेस मैंने देखा हुआ, मुझे पर्सनली वो चेंज देखने को नहीं मिला है, लेकिन यहाँ पर Samsung Galaxy S twenty one F E के यूज़र्स को ग्रीन लाइन इश्यू आ रहा है SECURITY PATCH UPDATE करने के बाद। तो यहाँ पर आप ध्यान रख के SECURITY PATCH UPDATE करो। यहाँ पर मुझे भी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि यहाँ पर ये वाला SECURITY PATCH UPDATE करने के बाद मुझे ग्रीन लाइन इश्यूज आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आपका फ़ोन वारंटी में है तो यहाँ पर आप आराम से सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको कैसा चेक करना है कि आपका वारंटी कितना बाकी है, उसके बारे में मैंने वीडियो बना के डाला हुआ है, आपको मेरा चैनल में मिल जाएगा। उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आपका फ़ोन वारंटी में है तो आप आराम से सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हो। यहाँ पर ग्रीन लाइन इशू आने से भी आपको फ्री में स्क्रीन रिप्लेस करके दे देगा। तो अब बात कर रहे हैं चार्जिंग स्पीड के बारे में। तो यहाँ पर बहुत सारे जन कंप्लेन कर रहे हैं कि ये जो अप्रैल का SECURITY PATCH UPDATE आने के बाद यहाँ पर इसका चार्जिंग स्पीड बहुत ही स्लो हो चुका है, लेकिन पर्सनली मुझे वैसा कुछ नहीं लगा है। यहाँ पर जितना मुझे चार्जिंग स्पीड मिल रहा था वैसा का वैसा ही चार्जिंग स्पीड मुझे अभी भी मिल रहा है। मैं स्पिगन का सेवेंटी वाट का ज्ञान चार्जर यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मुझे सुपर फास्ट चार्जिंग नहीं मिल रहा है, लेकिन फास्ट चार्जिंग मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको एक आइडिया बताता हूँ, फाइव परसेंटेज से हंड्रेड परसेंटेज चार्ज करने में मुझे one hour twenty five minutes लगता है Samsung Galaxy S twenty one F E को चार्ज करने में। तो यहाँ पर आप मुझे बताओ क्या आपका चार्जिंग स्पीड भी कम हुआ है या नहीं। तो ये थे कुछ changes Samsung Galaxy S twenty one F E में अप्रैल के SECURITY PATCH UPDATE के बाद। तो अगर आपको और कोई भी चेंजेस देखने को मिला है तो यहाँ पर आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, तो दूसरे Samsung Galaxy S twenty one F E की यूज़र्स को थोड़ा ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।